समस्त छात्र एवं छात्राओं, मैं आज अंतर्राष्ट्रीय बालिका दिवस के शुभ अवसर पर आप सभी को हार्दिक स्वागत एवं अभिनंदन करता हूँ। प्रिय छात्र एवं छात्राओं, जैसा कि आज आप सभी जानते हैं कि अंतर्राष्ट्रीय बालिका दिवस है। अंतर्राष्ट्रीय बालिका दिवस 11 अक्टूबर को मनाया जाता है। इसके पीछे क्या रहस्य है, मैं आज आप लोगों को बताने वाला हूँ। तो आप ध्यान से सुने। अंतर्राष्ट्रीय बालिका दिवस मनाने का जो मुख्य उद्देश्य हुआ, पहले के समय में बालिकाओं को अनेक प्रकार के सुविधाओं से वंचित कर दिया जाता था, जैसे शिक्षा, चिकित्सा के क्षेत्र में तमाम इस प्रकार की सुविधाओं से बालिकाओं को वंचित कर दिया जाता था और समाज में हो रहे भ्रूण हत्याओं को लेकर के भी सरकार इस पर बहुत प्रकार की सुविधाएँ सन 2012 से लागू कर दी, जिसके कारण समाज में बालिकाओं का आत्मसम्मान बना रहे और बालिकाएँ भी बालकों की तरह संपूर्ण अधिकार में हों, उनका पूरा अधिकार मिल सके। तो इसी के वजह से पूरे राष्ट्र में बालिका दिवस का आयोजन 11 अक्टूबर को किया गया। प्रिय छात्रों, हम सभी भी बालिका दिवस के शुभ अवसर पर सभी बालिकाओं के आत्मसम्मान के लिए संकल्प करें। संकल्प करते हुए उनके मान सम्मान की रक्षा करें।
और इसी के संदेश में मैं सभी छात्र एवं छात्राओं को कहना चाहता हूँ कि आप घर पे अपनी पढ़ाई जारी रखें, क्योंकि आप जानते हैं कि ये जो समय चल रहा है, कोविड नाइन्टीन का समय चल रहा है, इस समय में कोई ऑफलाइन क्लास नहीं चल पा रहा है। तो इसलिए आप जहाँ से भी शिक्षा ग्रहण कर सकें, अपनी शिक्षा को ग्रहण करने का कार्य करें। विशेषतः मैं उन छात्र छात्राओं के लिए भी कह रहा हूँ जिन्होंने कक्षा दसवीं के बोर्ड परीक्षा और कक्षा बारहवीं के बोर्ड परीक्षा देने वाले हैं। उन छात्राओं की ये एक विशेष समस्या बनी हुई है कि हमारी पढ़ाई कैसे पूरी हो, मैं अपने पढ़ाई को कैसे पूरा कर सकूं, परीक्षा नज़दीक है। इस प्रकार की तमाम बातें विद्यार्थियों के द्वारा सुनने को मिल रहा है। तो इस परिस्थिति में विद्यार्थी भी अपने धैर्य, आत्मसंयम को न खोएं, क्योंकि जो ये समय चल रहा है इसमें संयम बना करके अपनी पढ़ाई जारी रखें और परीक्षा उपयोगी जो पुस्तक है उसको आप लोग खरीद लीजिए और पढ़ाई चालू कर दें। अगर जो भी प्रश्न समझ में न आ रहा हो तो अपने घर के बड़े भाई या बड़ी बहन जो जानते हो उनसे आप परामर्श लीजिए। यदि समस्या का समाधान नहीं हो पा रहा है तो आप इंतज़ार कीजिए, जब विद्यालय का परमिशन पूर्ण रूप से मिल जाता है तो आप अपने विषयाध्यापक से संपर्क करके उस प्रश्न का समाधान कर लीजिएगा। तब तक आप स्वयं स्टडी करें। तो मैं फिर सभी छात्र छात्राओं एवं समस्त अभिभावक बंधुओं को भी अंतर्राष्ट्रीय बालिका दिवस के शुभ अवसर पर हार्दिक स्वागत एवं अभिनंदन करते हुए मैं अपने वाणी को विराम देता हूँ। जय हिंद, जय भारत।